हेलो एवरीवन, सो आज के इस वीडियो में हम करेंगे डी ब्रॉगली रिलेशनशिप। तो जो डी ब्रॉगली रिलेशनशिप है इसमें कुछ नहीं है, इसमें बिल्कुल एक इजी वे है इसको याद करने का, ठीक है। तो वो मैं आपको बताऊंगी। सबसे स्टार्टिंग में इसमें क्या है कि दो साइंटिस्ट है, एक है प्लैंक एंड सेकंड है आइंस्टाइन। इन दोनों ने क्या एक थ्योरी दी थी, ठीक है, जिसमें क्या था, जो प्लैंक है इसने बोला था ई इक्वल है एच न्यू के, एंड सेम आइंस्टाइन ने क्या थ्योरी दी थी, ई इक्वल है एम सी स्क्वायर के, ठीक है। तो दोनों साइंटिस्ट ने क्या था, ई के ऊपर ही अलग अलग क्या दे दी, अपनी इक्वेशंस दे दी। प्लैंक की थी एच न्यू एंड आइंस्टाइन की थी एम सी स्क्वायर। तो हम इसको क्या कर लेंगे, इसको फर्स्ट इक्वेशन ले लेंगे एंड इसको सेकंड। तो जो डी ब्रॉगली था इसने क्या किया, ये एक थर्ड साइंटिस्ट था, इसने क्या किया कि जो बच्चे हैं, ठीक है, इनको दो अलग अलग क्या याद करने को देना, इनको सिर्फ दोनों को मिला के एक थ्योरी बना देते हैं कि ताकि के जो बच्चे हैं उनको याद करना आसान हो जाए। तो इसने क्या किया, इन दोनों की जो इक्वेशंस थी इनको इक्वल रख लिया, ठीक है, H nu equal to M C square. इसने इनको कंबाइन करके ये इक्वेशन बना के इसको इक्वेशन थ्री नेम दे दिया। तो आगे हम सबको पता है कि जो न्यू है ये इक्वल किसके होता है, nu is equal to C lambda, C divided by lambda, ठीक है। तो इसमें क्या, अब हम जो ये है nu equal to C divided by lambda, इसकी वैल्यू पुट कर देंगे यहाँ पर। जब हमने इसकी वैल्यू पुट की तो हमारे पास आया H multiply C divided by lambda equal to M C square. तो जब हम इसको सॉल्व करते हैं तो सी और सी कट हो जाते हैं और हमारे पास लास्ट में इक्वेशन क्या आती है, H divided by lambda equal to M C. तो यहाँ से हम हमारी लैम्डा की वैल्यू निकाल सकते हैं। जब हम इसकी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, H equal to M C divided M C lambda and lambda equal to H divided by M C. तो ये हमारा आ गया डी ब्रॉगली रिलेशनशिप, ठीक है। तो ये हमारा डी ब्रॉगली रिलेशनशिप था और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं H divided by M V velocity के लिए, और जो एम वी है, ठीक है, ए, ए, इसका ये क्या है, एम मास वेलोसिटी, जो मास वेलोसिटी है ये इक्वल किसके होता है, मोमेंटम के। तो हम यहाँ पर ये भी लिख सकते हैं एच डिवाइडेड बाय मोमेंटम। तीनों का मीनिंग बिल्कुल सेम ही है।
Lambda equal to m divided by M C equal to h divided by M V for velocity equal to h divided by momentum. Okay, तो यही था de Broglie relationship. I hope आपको समझ आ गया होगा। एंड अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना एंड शेयर करना मेरे चैनल को। एंड प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको और कौन सी वीडियोस चाहिए, तो मैं आपके लिए न्यू न्यू वीडियोस लेते लेके आऊँगी। Thanks and have a nice day.